हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? सो दोस्तों, एक बहुत ही अमेजिंग चीज आज एक प्रॉब्लम डिजाइन करते हुए मैंने सोची और एक बहुत बढ़िया रिजल्ट उससे निकल के आ रहा है। तो दोस्तों, ये चीज आप लोगों ने देखी होगी जब भी आप सीक्वेंस एंड सीरीज पढ़ते हैं तो ये चीज आप लोग देखते हैं, sum of cubes of first n natural numbers, one cube plus two cube से लेकर एन क्यूब तक, n into n plus one by two का होल स्क्वायर। अब ये जब भी हम लोग करते हैं तो हम लोग इसके कुछ प्रूफ्स देखते हैं, कुछ विजुअल प्रूफ्स होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा, जिसमें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड geometry यूज होती है, बॉक्स फिटिंग वगैरह ये सब चीजें होती हैं। और सिमिलरली अगर इसको हम एल्जेब्रा से सॉल्व करें तो यूजुअली हम कैसे सॉल्व करते होते हैं इसको, हम ये करते हैं एन प्लस वन की पावर फोर माइनस एन की पावर फोर और ये four n cube plus six n square plus four n plus one. अब इसके अंदर हम समेशन लगा देते हैं, बेसिकली एन को वन से लेकर एन तक ले लेते हैं और फिर यहां पर क्या आ जाता है, इसेंशियली एन प्लस वन की पावर फोर माइनस वन और ये आ जाता है फोर सम जो आपको चाहिए, सिक्स सिग्मा एन स्क्वायर जो आप निकाल चुके होते हैं पहले, four sigma n plus n. अब इससे जो एस निकल के आता है ना, वो ये निकल के आता है, राइट। बट ये जो प्रूफ है ना, ये प्रूफ डायरेक्टली ये रिलेशन स्टैब्लिश नहीं कर पाता है कि वाई, मतलब इससे पता है ये कोइंसिडेंस लगता है, बस कोइंसिडेंस लगता है कि यार ये सिग्मा एन क्यूब है ना, सिग्मा एन का स्क्वायर आ जाता होगा। देखो सिग्मा एन क्या होता है, n into n plus one by two, one से लेकर एन, इनका समझो होता है ना n into n plus one by two होता है। बट इस प्रूफ से क्या ना ये कोइंसिडेंस लगता है। अब मैं आप लोगों को दोस्तों एक बहुत अमेजिंग ज्योमेट्रिकल मैनिपुलेशन बताऊंगा जिससे ये चीज मैनिपुलेशन, ये जो है ना, ये एक्चुअल कोइंसिडेंस ना होके एक बहुत अमेजिंग मैनिपुलेशन है और ये एक बहुत पर्पसफुली ये चीज आती है। तो आप लोग दोस्तों इसको बहुत ध्यान से समझिएगा जो कंस्ट्रक्शन मैं आप लोगों के लिए करूंगा, ठीक है। देखिए तो ये कन्वेंशनल प्रूफ तो आप लोग जानते ही हैं। अब देखिए मैं क्या करूंगा, एक ट्रायंगल लेता हूं, ध्यान से देखिएगा, एक ट्रायंगल लेता हूं, ठीक है। एक ट्रायंगल मैंने लिया, ये ए है, ये बी है, ये सी है। अब मैंने ए का ना, ये इस बेस के पैरेलल एक लाइन बनी, इसका एरिया मैंने पर्पसफुली वन लिया, ये साइड मैंने ए ली, ये मैं साइड मैंने बी ली, ले सकता हूं मैं कोई भी कोई भी वेरिएबल चीज है ये, ठीक है। सिमिलरली अब मैं अगर यहां पे एक और पैरेलल लाइन बनाऊं जिसमें ये टू ए लूंगा, ये टू बी लूंगा, फिर मैं एक और पैरेलल लाइन बनाऊंगा जिसमें ये थ्री ए होगी, ये थ्री बी होगी, and so on so forth until मैं क्या करूंगा, यहां पे एन ए लूंगा, एन बी लूंगा।
ठीक है, यहाँ पे मैं एन ए लूँगा, यहाँ पे एन बी लूँगा। अब देखो मैं क्या कह रहा हूँ ना, अगर ये एरिया वन है तो ये, ये रीजन का एरिया मैं मान लेता हूँ एक्स वन, ये एक्स टू मान लेता हूँ, ठीक है, ऐसे करके। अब देखिए क्योंकि ये ट्रायंगल देखो, ये वाला ट्रायंगल और ये बड़ा वाला ट्रायंगल सिमिलर होगा, तो one upon one plus X one, अब वन क्या है, ऊपर वाले ट्रायंगल का area, one plus X one इस पूरे ट्रायंगल का एरिया है। आप चाहो तो इसको ऐसे लिख सकते हो A one B one A two B two. तो मैं क्या बोल रहा हूँ, ये एरिया है A A one B one upon A A two B two, ठीक है। अब सिमिलर ट्रायंगल्स के अंदर हम लोग क्या पढ़ते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल क्योंकि सिमिलर हैं तो साइड्स का जो रेशियो होता है ना उसके स्क्वायर के बराबर होता है, मतलब A A one upon A A two के स्क्वायर के बराबर, राइट। तो ये कितना हो गया वन बाय नाइन। मैंने वो एरिया पर्पसफुली वन लिया था, याद कीजिए। तो एक्स वन की वैल्यू एट आ गई, एक्स वन की वैल्यू एट आ गई, करेक्ट। अब देखो ये एट हो गया, ठीक है। अब मैं एक्स टू निकालता हूँ सेम लॉजिक से, तो देखिए one upon one plus eight plus X two, one upon one plus eight plus X two, same logic से ए अपॉन सिक्स ए का होल स्क्वायर हो जाएगा, वन बाई थर्टी सिक्स हो जाएगा। तो आपका देखिए एक्स टू कितना आ गया, ट्वेंटी सेवन, तो ये ट्वेंटी सेवन हो गया। अब आपको पैटर्न समझ में आ गया होगा, अगर ये फोर ए लूँगा तो ये सिक्सटी फोर आ जाएगा, सिमिलरली ये लास्ट वाला एन क्यूब आ जाएगा। अब देखिए इस ट्राइंगल एबीसी का जो एरिया है वो इन डिसजॉइंट रीजन्स के एरिया के सम के बराबर होगा ना, तो मैं इसको लिख देता हूँ one plus eight plus twenty seven plus n cube, right. But अगर मैं देखूँ sigma ABC, sorry area of ABC upon area of A A one B one, ये भी तो सिमिलर ट्रायंगल्स है ना, क्योंकि बेस के ही पैरेलल ले रहे थे हम लोग सब चीजों को। तो ये एबीसी देखो क्या आएगी, वन से लेकर एन तक ए अपॉन ए का होल स्क्वायर, तो ये कितना आ गया n into n plus one by two का होल स्क्वायर। ये एरिया और ये एरिया बराबर है। तो देखिए इस कॉन्फ़िगरेशन से डायरेक्टली ये एस्टैब्लिश हो जाता है कि having sigma n cube as square of sigma n is not a coincidence. It actually happens through this amazing similar triangle property. तो ये दोस्तों यार देखो, अब मैं तो इसको PJ Exclusive proof बोलता हूँ क्योंकि मैंने कहीं देखा नहीं है। मैंने खुद ने एक प्रॉब्लम डिजाइन करते वक्त I stumbled upon this proof, so this is a PJ Exclusive proof. तो अगर आप कहीं इसको यूज होते हुए देखें, वैसे आप देखेंगे नहीं, बट अगर यूज होते हुए देखें तो याद रखें ये चीज सबसे पहले मैंने आपको बताई थी। So I hope you liked it. जब भी आप लोग geometry और अलजेब्रा को कनेक्ट करते हैं, something beautiful comes out, right? And this is one of those things. ठीक है, थैंक यू।